खेलने, कुदने व पढ़ने की उम्र में अगर पहाड जैसी जिम्मेदारी आ जाए तो क्या होगा? इसको आप समझ सकते हैं। ऐसा ही मामला चमबा के सियूल गाउं का है जहां दस साल के मासूम गौरव पर दुखों का पहाड तूट पड़ा है। दरसल जिलास्पताल बौराडी में दस साल के मासूम गौरव की मा एक महीने से गंभीर बीमारी से जूज रही है जिसके इलाज की जिम्मेदारी मासूम गौरव के सर पर है। मा की बीमारी के चलते पिता भी नाता तोड़ चुका है। ऐसे में घर में कोई कमाने वाला नहीं ह जिस वजह से जिलास्पताल में तैनात फिजीशियन डॉक्टर अमित राय ने मासुम की पीडा को समझते हुए गौरव की पड़ाई का खर्चा उठाने की जिमेदारी ली है पापां ली का शुसे करते हैं मैंने बीक हाटे हैं hea पापा यहार में जोडे करने हैं मैं पेशेंट और एक महीने से हॉस्पीटल में उनका लड़का है हजबसन नहीं है उनके साइद चोड़ के चले गए हैं लड़का कापी हो ना रहे तो मैंने एक दिन देहा तो बैगे इसनी इनिशिएटीव ये लिया पढ़ने नहीं जाता है, तो मैंने जो भी होगा हमारी तरह से मदद, फैमिली की तरह से हमारे मेरे वाइट तरह से हम कर निक लेते ही जा रहे हैं, चाहिए उपढ़ने का फीज का कर्चा हो, जब दक मैं हूँ, मैं उठाने को लिए जाता है। दो जून की रोटी कमाने के लिए उसकी मा मेहनत मजदूरी कर जीवन यापन करती थी लेकिन गंभीर बीमारी के चलते जिलास्पताल में इलाज के लिए भरती है लेकिन डॉक्टर रॉय का उठाया ये कदम बेहद सराहनी है पंजाब केसरी टेहरी गडवाल से सोरे रमॉला की रिपोर्ट